येलो मोजेक, खेतों में पानी का भरा होना, आपकी बीज में समस्या होना या फिर माइक्रोन्यूट्रिएंट की कमी होना या फंगस की समस्या होना, इनमें से किसी एक कारण की वजह से आपकी फसल में पीलापन आ सकता है। तो सबसे पहले जानते हैं कि खेतों में पानी भरा हुआ है तो आपकी फसल में पूरी जगह पर पीलापन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर किसान साथियों करना यह है कि हमारे खेत में से पानी की निकासी करना है। अगर जो ये नहीं कर पाएंगे तो जमीन में जो छिद्र है वो खुले नहीं होंगे, उससे हमारी फसल की जड़ों को प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं मिल पाएगी, तो फसल में पीलापन देखने को मिलेगा। अब इसके बचाव के लिए यदि आप कई प्रकार के फंगिसाइड हो गए, माइक्रोन्यूट्रिएंट हो गए या खाद डाल रहे हैं तो प्रभावशाली ढंग से असर देखने को नहीं मिलेगा दोस्तों। वहीं अगले पीलेपन का प्रकार है कि खेत में कई कई जगह पौधे दिख रहे हैं या फिर आठ से दस दिनों में पूरा खेत पीला होने लग जाता है, तो यह समस्या आती है स्टीम फ्लाई से, जो आपके पौधे के तने में घुस जाती है, उसे धीरे धीरे गोले से खाते हुए जड़ तक आ जाती है, जिससे यहाँ से हमारे पौधे को प्रॉपर न्यूट्रिएंट नहीं मिल पाते हैं, तो वो धीरे धीरे पीला होने लग जाता है। यदि दाने भराने की परिस्थिति शुरू हो गई है तो वो भी छोटे रह जाएंगे। तो अब स्टीम फ्लाई का निदान कैसे करना है हमें? तो दोस्तों सबसे पहले कि बीज को अपने ट्रीट करना है कीटनाशक से, थायोमिथोक्सोम के साथ में। वहीं अब हमारा पच्चीस दिन का पौधा हो गया है तो उसमें थायोमिथोक्सोम प्लस लेमडा इसका स्प्रे करना है या बीटा साइक्लोथिन का स्प्रे कर सकते हैं। दोस्तों ध्यान रखिए, यदि यह कीट हमारी फसल में अंदर घुस गया है और आप आने वाले समय में हेवी कीटनाशक का स्प्रे कर रहे हैं तो वो कीट तो मर जाएगा पर पौधे को इतना डैमेज कर देगा कि उसमें सुधारगत नहीं आएगा। तो अगला पीलेपन का प्रकार है बीज और वायरस, जो कि दोनों आपस में करीब करीब जुड़े हुए हैं। यदि आपकी पुरानी फसल में पीलापन था किसी भी वायरस की वजह से, तो जो आपने उसी बीज को हमारे खेत में लगा दिया है तो वो वायरस फिर से निकलकर सामने आएगा। अब वायरस जैसे कि येलो मोजेक, यहाँ पर आप इस फसल में देख पा रहे हैं कुछ इस प्रकार से पत्ते देखने को मिलेंगे जिसमें येलो येलो धब्बे रहेंगे और आपकी जो ऊपरी पत्ती है वो सिकुड़ी हुई रहेगी। इसकी शुरुआत खेत के किसी भी हिस्से में से हो सकती है, हो सकता है बीज वाला हिस्सा हो या कोना हो। और सबसे पहले आप खेत में जो कमजोर पौधा है वहीं पर इसका अटैक होगा और इसको सबसे ज्यादा फैलाने में काम करता है व्हाइट फ्लाई। व्हाइट फ्लाई ये जो सफेद मक्खी होती है यह येलो मोजेक का एक तरह से वाहक होता है, जो कि डैमेज पौधे पर बैठता है, उसका रस चूस के जो हमारा अच्छा पौधा होता है उसी पर जाकर बैठेगा तो वहां पर हमारा जो स्वस्थ पौधा है उसमें भी वायरस छोड़ देगा। दोस्तों इसके लिए कोई वायरसाइड बना हुआ ही नहीं है। इसका निदान हमें कुछ तरीकों से कर सकते हैं, जैसे कि आपके खेत में एक या दो पौधे दिख रहे हैं तो उसे तुरंत निकाल के खेत के बाहर कीजिए, या फिर यदि आपके खेत में कहीं एक जगह से शुरुआत हो गई है तो कोशिश कीजिए अगर जो कुछ ही पौधे तो निकाल दीजिए। अगर जो यह समस्या बढ़ रही है तो अपनी फसल में जब आप स्प्रे कर रहे हैं तो वहां पर सफेद मक्खी के लिए जैसे इमिडाक्लोप्राइड हो गया या एसिटाप्रीमाइड हो गया, इस प्रकार के कीटनाशक इस्तेमाल करते हैं तो वह रस चूसक कीट मर जाएंगे और यह समस्या आपके खेत में धीरे धीरे पनपेगी।
एक साथ खेत में पूरी तरीके से नहीं फैलेगी। अब इन्हीं दवाइयों के साथ में हमें कोई सा भी माइक्रोन्यूट्रिएंट लेना है जिससे पौधे की इम्यूनिटी बढ़ जाएगी, तो हमारा पौधा स्वस्थ रहेगा और इस बीमारी से लड़ पाएगा। वहीं अगले पीलेपन का प्रकार है कि आपने बीज दर ज्यादा रख दी है। यदि खेतों में बीज दर ज्यादा है तो वहां पर हवा का संचलन अच्छे तरीके से नहीं हो पाएगा, तो फसल में पीलापन देखने को मिलेगा। तो इसके लिए आप कोई सा फंगीसाइड ले सकते हैं, पर आपको उससे भी प्रॉपर रिजल्ट देखने को नहीं मिलेगा दोस्तों। तो कुल मिलाकर यहाँ पर बात यह आ जाती है कि सोयाबीन की फसल से हमें अत्यधिक कमाई तो होती नहीं है, और यदि पीलापन अत्यधिक मात्रा में बढ़ रहा है तो फसल में हमें एक्स्ट्रा खर्च करने की जरूरत नहीं है। जो आप रेगुलर फंगिसाइड डाल रहे हैं या कीटनाशक डाल रहे हैं उतना ही पर्याप्त रहेगा। तो दोस्तों जानकारी कैसी लगी? अच्छी लगी तो अपने और किसान मित्रों से जरूर साझा कीजिएगा और ऐसे अपना आशीर्वाद हम पर बनाए रखें। धन्यवाद।